नमस्कार, आप Exam Tour देख रहे हैं। BSSC inter level का Exam कब होगा, क्या इस साल Exam होगा या नहीं होगा, क्या 2025 में Exam होगा? लेकिन एक बात आप जान जाइए, 25 में ज्वाइनिंग का लक्ष्य रखा गया है कि BSSC inter level चुनाव से पहले ज्वाइनिंग करा दिया जाए, आचार संहिता लगने से पहले इन सभी विद्यार्थी को ज्वाइनिंग करा दिया जाए। लेकिन अभी तक कोई नोटिस नहीं है कि कब Exam लिया जाएगा। इस बात को समझिएगा, एक एक बिंदु को समझिएगा। बहुत सारे विद्यार्थी ये सोच रहे हैं कि TCS लेगी तो अब रेलवे का Exam है तो हम लोग का कैसे हो पाएगा। बहुत सारे ये सोच रहे हैं कि अब TCS नहीं लेगी, अब सिफी को दे दिया जाएगा, जो बिहार की एजेंसी है वो लेगी, तो हैकिंग का समस्या होता है, कई सारे प्रश्न पत्र आउट होने का समस्या होता है, बहुत समस्या होता है उस कंपनी में। आपको मालूम होगा, लगातार आपको मालूम होगा कि स्टेट का Exam कराया जा रहा था, कैसे चल रहा था, यहां तक कि सक्षमता वाला Exam हुआ, कैसे चला, ये भी आपको मालूम है। अभी देखिए बहुत लोग ये सोच रहे हैं कि जिस तरीका से बेल्ट्रॉन बताया गया कि TCS करा रही है, बेल्ट्रॉन वाला जो Exam हुआ कई जगह काम ही नहीं हुआ, कई जगह अंदर समस्या हो गया, वो एजेंसी ले ले तब क्या होगा। एक एक बिंदु पर चर्चा करेंगे। आप अपना अपना विचार कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। थोड़ा सा देख लीजिए, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, मैथ्स आपका 25 रहता है, रीजनिंग 50 रहता है, जीके जीएस 50 रहता है, साइंस 25 रहता है, टोटल 150 प्रश्न आपको मिलेंगे। कंप्यूटर पर भी आप अभ्यास करना शुरू कर दीजिए। सीबीटी मोड में होगा, TCS के द्वारा प्रयास कराया जा रहा है कि TCS Exam ले ले, बिहार में ही सेंटर सभी जगह देना होगा। अब आइए एक बात मैं आपको बता दूं, यहां पे देख लीजिए रेलवे एलपी वाला Exam आपका 25 नवंबर से चालू हो रहा है, 29 नवंबर तक चलेगा। Railway R S RPF SI वाला जो है 2 दिसंबर से 5 दिसंबर तक चलेगा। रेलवे जेई का Exam 6 से लेकर 13 दिसंबर तक चलेगा। रेलवे टेक्नीशियन का Exam 16 दिसंबर से लेकर 26 दिसंबर तक चलेगा, यानी दिसंबर पूरा फुल है, इस बात को आप समझ लें। लेकिन ऐसा नहीं है कि TCS के पास व्यवस्था नहीं है, इसमें चाहे तो अब कई चरण में, चूंकि बिहार इंटर स्तरीय Exam एक दो चरण में नहीं, छः सात से छः से सात चरण में कराना पड़ेगा, चूंकि अब TCS के पास ये रेलवे का भी Exam चल रहा है। लेकिन रेलवे का Exam में दोनों Exam कराना संभव नहीं है, चूंकि बहुत सारे वैसे विद्यार्थी हैं जो इंटर लेवल ये, ये भी आवेदन किए हैं, एलपी वाले भी आवेदन किए हैं, यहाँ भी आवेदन किए हैं, इसमें भी किए हैं और उनके पास डिग्री है तो यहाँ भी किए हैं, कि यानी कि दोनों Exam एक साथ कराना संभव नहीं दिख रहा है। तो इसलिए आप मान के चलिए, यदि बिहार में TCS कराए या कोई अन्य एजेंसी को भी अब सर्च किया जा रहा है कि यदि नहीं होता है तो कोई अन्य एजेंसी को देकर करा लिया जाए, लेकिन ये Exam है कैसे संभव होगा, विद्यार्थी इस पर मानने को तैयार नहीं है TCS से। पर चूंकि सभी विद्यार्थी को TCS पर विश्वास है, TCS यदि कराती है तो जो गरीब तबके के बच्चे हैं, जो जेन्युइन बच्चे हैं, जो पढ़े लिखे बच्चे हैं, जो मेहनती हैं, उनका रिजल्ट 100% होगा। इसमें कोई बार्गेनिंग का कोई मतलब ही नहीं होता है, क्योंकि चूंकि टाटा की एजेंसी है। तो अब इनके पास देखिए 16 दिसंबर, दिसंबर ये चला जाएगा, जनवरी भी बुक है, कई सारे जनवरी में भी Exam है, फरवरी एक समय बचता है कि फरवरी में करा लिया जाए, तो ये 2025 में हो जाएगा आपका Exam फरवरी में। एक बात को आप समझिए, ऑनलाइन Exam कराना है तो मार्च तक में आपका रिजल्ट भी घोषित कर दिया जाएगा। एक बात को जानिएगा, क्योंकि जिस तरीका से प्रयास किया जा रहा है कि और आप एक हमेशा से देखिएगा बीएसएससी का रवैया रहा है, बीएसएससी जो Exam लेती है, बीएसएससी वह चाहे इंटर लेवल हो या सीजीएल लेवल हो, दोनों Exam जब बीएसएससी के द्वारा कराया जाता है तो सबसे बड़ा समस्या ये रहता है कि वह पीटीपी जो प्रीलिम्स Exam होता है उसमें तो वो एक साल, डेढ़ साल, दो साल भी लगाते हैं, लेकिन जो मेंस का Exam होता है उसमें मात्र 30 से 35 दिन या 45 दिन में, यानी दो माह के अंदर ही करा लेते हैं। मैक्सिमम डेढ़ से दो माह में मेंस करा लिया जाता है। तो वैसे विद्यार्थी जो ये सोच रहे हैं कि हमारा जब पीटी होगा उसके बाद छः सात आठ माह समय मिलेगा, तो आपको समय नहीं मिलने वाला है। आपको मेंस के लिए इसी में प्रयास करना है। तो आप प्रयास करें कि मेंस के लिए भी तैयार रहें। आप लोगों का अक्टूबर से पहले, अक्टूबर से पहले, चुनाव से पहले आपको ज्वाइनिंग कराने का पूरा प्रयास, पूरा खांचा सब कुछ तैयार किया जा रहा है, उससे पहले करा लिया जाए। यह भी हो सकता है कि नवंबर अंत में, जैसे आप देखिएगा बीच बीच में जो गैप होगा, जहां भी गैप है, यहाँ 25 से 29, यहाँ 2 से 5, यहाँ 6 से 13 के बाद जो गैप है, फिर यहाँ 16 से, इस टाइप में भी करके कराया जा सकता है TCS के द्वारा ही। आयोग भी, सरकार भी सोच रही है और भी, सॉरी बीएसएससी आयोग भी सोच रहे हैं कि TCS से ही कराएं, बीच बीच में जो गैप है उसमें भी कराएं, लेकिन अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं है। ये अंदर से खबर चल रहा है कि लास्ट लास्ट नवंबर में प्रयास किया जा रहा है, लेकिन वह दिखाई नहीं दे रहा है कि नवंबर में कितना गैप मिलेगा, डेढ़ दो माह तब चल चल सकता है Exam जिस तरीका से गैप गैप में कराया जाएगा। तो, तो वैसे विद्यार्थी जो BSSC inter level की तैयारी कर रहे हैं, अच्छा तरीका से आप तैयारी करें। कभी भी आपको Exam Date दिया जा सकता है, कभी भी 10 से 15 दिन में कोई ना कोई नोटिस आ सकता है, तो इसलिए आप तैयारी में लगे रहें। जहां कोई समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। क्या आप चाहते हैं, आपका क्या विचार है, क्या TCS कराएं या सिफी के द्वारा करा दिया जाए? सिफी कराएगी तो समस्या हो जाएगा आप सभी को, इसलिए आप लोग भी प्रयास करें कि TCS ही कराए हमेशा से। इसको लेकर बहुत सारे लोग आवेदन भी किए, मेल भी किए कि TCS ही कराएगी।